loksabha चुनाव 2024 बेहद चर्चाओं में रहे हैं। इस बार उत्तर प्रदेश में akhilesh yadav ने बहुमत के साथ सीटें कहीं ना कहीं अपने खाते में दर्ज कर ली हैं। सैंतीस सीटों पर समाजवादी पार्टी जीत दर्ज कर चुकी है, तैंतीस सीटों पर भारतीय जनता पार्टी सिमट कर रह गई है। लेकिन अब नजरें उत्तर प्रदेश की इन दस सीटों पर होने वाले उपचुनाव पर हैं। उपचुनाव बेहद जल्द होने वाले हैं, लेकिन उपचुनाव से पहले akhilesh yadav एनडीए गठबंधन में फूट डालते नजर आ सकते हैं। इसके कयास लगातार लगाए जा रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि akhilesh yadav आने वाले समय में anupriya patel और aparna yadav पर बड़ा दांव चल सकते हैं। लगातार ये दोनों इनाम सुर्खियों में बने हुए हैं। कारण ये है क्योंकि anupriya patel और aparna yadav एनडीए और bjp से कहीं ना कहीं नाराज है। anupriya patel ने हाल ही में आवाज उठाई थी आरक्षण को लेकर, आवाज उठाई थी भ्रष्टाचार को लेकर। योगी आदित्यनाथ को बाकायदा anupriya patel ने एक पत्र लिखा था, एक चिट्ठी लिखी थी, लेकिन उस चिट्ठी का जवाब योगी आदित्यनाथ की ओर से नहीं आया। वहीं आपको बता दें, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी, नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ समेत तमाम जो भारतीय जनता पार्टी के चेहरे, मुख्य चेहरे हैं, उन्होंने मिर्जापुर की सीट पर मिर्जापुर जाकर समीक्षा बैठक की। उत्तर प्रदेश में हार की कहीं ना कहीं चर्चाएं थीं और चर्चाओं के बीच ही मिर्जापुर में जाकर समीक्षा बैठक करनी पड़ी, जिस समीक्षा बैठक में anupriya patel शामिल नहीं होती नजर आई। इसके बाद ही लगातार कयास लगाए जाने लगे कि अब anupriya patel पार्टी का साथ छोड़ सकती हैं, एनडीए का साथ छोड़ सकती हैं, bjp का साथ छोड़ सकती हैं। साल 2013 से anupriya patel की पार्टी अपना दल सोनेलाल bjp के साथ, एनडीए के साथ गठबंधन में शामिल है, लेकिन अब anupriya patel पार्टी छोड़कर अपनी ही पार्टी या फिर विपक्ष में कहीं ना कहीं शामिल हो सकती है। वहीं दूसरी ओर बात करें aparna yadav की, aparna yadav यादव परिवार की छोटी बहू हैं, मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू हैं और शिवपाल यादव अब aparna yadav पर तमाम तरह के बयान देने के बाद भी aparna yadav पर एक तरह का भरोसा जताए बैठे हैं और दाव आने वाले समय में चलते नजर आ सकते हैं। aparna yadav क्या भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ती नजर आएंगी या नहीं? और वहीं anupriya patel और aparna yadav पर जिस हिसाब से akhilesh yadav अपना चुनावी दाव चलने के प्रयास में जुटे हुए हैं, क्या आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी को, एनडीए को अनुप्रिया और अपर्णा बगावत देती, बगावत करती नजर आएंगी या नहीं? हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा।